हे गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो तुम्हारे भाई की शुरू में स्टार्टिंग में बोल रहा हूँ, रिक्वेस्ट है वीडियो को अंत तक देखना, वीडियो को लाइक चाहे मत करना, चैनल को सब्सक्राइब चाहे मत करना, बट वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है तो वीडियो को लास्ट तक देखना। वीडियो इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आज की वीडियो में अगर आप Head Stand करते हो, इससे रिलेटेड मैं कुछ बातें करूंगा। Head Stand बहुत सारे क्वेश्चन आए थे कि Head Stand से क्या हेयर Regrowth होता है, Head Stand से क्या hairfall Stop होता है, किसको करना चाहिए Head Stand और कैसे करना चाहिए, सारी चीज़ें इस पे बात करेंगे और इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हैं कि नहीं है, सब कुछ मैं क्लियर बात करूंगा। इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूँ इस वीडियो को अंत तक देखना, ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं वीडियो की तरफ। इससे पहले अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी डाउट या अपनी प्रॉब्लम पे आपको वीडियो बनवानी हो तो आप मुझे डायरेक्ट इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो। इंस्टा की लिंक तो हाँ भाई डिस्क्रिप्शन में डाल देगा। अब चलते हैं वीडियो की तरफ। तो गाइस सबसे पहले बात करेंगे क्या Head Stand से आपका hairfall Stop होता है कि नहीं। तो मेरा आंसर है यस, हाँ मेरे भाई आपका hairfall Stop होता है। बस ये है कि hair fall एक दिन, दो दिन, तीन दिन में नहीं स्टॉप होगा, इसमें टाइम लगता है, तो आपका hairfall Stop होगा। सेकंड बात करेंगे क्या इससे हेयर Regrowth होता है कि नहीं। ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया कि, कि भाई बताओ क्या हेयर Regrowth होता है कि नहीं Head Stand शीर्षासन से। तो मेरे भाई होता है। इसके पीछे कारण क्या है? इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ यही कारण है, आपके स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन बहुत ज़्यादा बूस्ट होता है, जिससे आपका हेयर, न्यू हेयर Regrowth होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये दो चीज़ें, hairfall Stop होता है, हेयर Regrowth होता है, और हेयर बहुत अच्छे भी होते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है आपका जब यहाँ ब्लड सर्कुलेशन बूस्ट होगा, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा तो आपके हेयर अच्छे होंगे। यहाँ पे डीएचटी आपका है तो डीएचटी ब्लॉक हो जाएगा, जिससे आपका hair fall बंद हो जाएगा। अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट की, तब इसके बाद बात करेंगे करना कैसे आपको, क्या क्या कैसे। तो साइड इफेक्ट की बात करते हैं, क्या इसके साइड इफेक्ट हैं। तो साइड इफेक्ट अगर आपको दो जो प्रॉब्लम मैं बता रहा हूँ ये प्रॉब्लम नहीं है तो इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं। अगर आपको ब्लड प्रेशर बीपी की प्रॉब्लम है तो आपको कतई Head Stand नहीं करना। हाँ आपको कतई नहीं करना। अगर आपको ब्लड प्रेशर की बीमारी या हार्ट की कोई भी बीमारी है या आपको बैक पेन है या बैक पे कोई भी प्रॉब्लम है, हड्डियों में कोई प्रॉब्लम है, तो आपको इससे बचना है, आपको Head Stand नहीं करना। बाकी इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, बेनिफिट ही बेनिफिट है। बात करेंगे इसका सही करने का तरीका। मैं बोलता हूँ अपनी वीडियो में पाँच मिनट करना है आपको, पाँच पाँच मिनट के दो मिनट। तो मेरे भाई इसका मतलब ये नहीं आप पहले दिन से ही पाँच पाँच मिनट करना शुरू कर दो, आपको टाइम निकालना है। और कोई भी चीज़ आपको अगर आपने पहली बार की है तो जाहिर सी बात है पाँच मिनट नहीं कर पाओगे, दो मिनट एक मिनट भी नहीं कर पाओगे। प्रैक्टिस करना है, प्रैक्टिस करो। प्रैक्टिस कर करके आपको जितना एक महीने दो महीने आप प्रैक्टिस करोगे तब आप पाँच मिनट कर पाओगे। तो प्रैक्टिस करो। प्रैक्टिस कैसे करनी, बहुत लोग क्या करते हैं, गलती क्या करते हैं, ऐसे ही नॉर्मल जैसे ही कहीं पे भी बिना कुछ टेक लिए अगर आप पहली बार करोगे जाहिर सी बात है ऐसे नहीं कर पाओगे। आपको टेक किसी चीज़ की चाहिए ही, वाल की, दीवार की या बेड पे कहीं पे। तो आपको करना कैसे, सही तरीका मैं आपको वीडियो में दिखा रहा हूँ। वीडियो में दिखाने के बाद मैं आपको बता रहा हूँ करना कैसे है। तो आपको पहले ऐसे अपने घुटनों में बैठना है, पहला स्टेप ये हो गया। फिर आपको ये हाथ ऐसे ऐसे आपको रखना है, फिर आप, ये दूसरा स्टेप है, फिर आपको ऐसे मुंडी इस पे हाथ पे रखनी है। फिर गाइस धीरे धीरे आपको कोशिश करना है ऐसे उठना है। स्टार्टिंग में आपको दिक्कत होगी, बस ऐसे उठ के ऐसे आपको करना है। स्टार्टिंग में गाइस आपको दिक्कत होगी, बट धीरे धीरे प्रैक्टिस से आएगा। मैं तो बोलूँगा जब आप प्रैक्टिस करो तो वाल हो आपके आगे पीछे वाल हो, उस पर आप पैर टिका सकते हो। तो ऐसे आप करोगे।
तो गाइस जो वीडियो में देखा मैंने ऐसे किया, मैंने इसलिए किया कि मुझ मेरे बहुत दिनों से प्रैक्टिस की है तब मैं ऐसे किया। आपको करना क्या, आपको जब स्टार्ट करना है, आप पहली बार कर रहे हो Headstand, तो आपको किसी को किसी का सपोर्ट लेना है, या तो दीवार का ले लो या किसी अपने भाई का ले, ले लो सपोर्ट, उसको खड़ा कर दो पीछे, वो पकड़े आपके पैर, मतलब कुछ कुल मिला के आपको सपोर्ट लेना है और गत्ते वाली चीज़ों पे करना है ताकि आप गिरो तो आपको चोट ना लगे। और जो नहीं कर पाते, शीर्षासन नहीं कर सकते Headstand, उनको सर्वांग आसन करना है। सर्वांग आसन आप कर सकते हो, ये भी उतना ही इफेक्टिव है जितना कि Headstand. तो गाइस ये वीडियो मुझे ज़रूरी लगी, इंपॉर्टेंट लगी, क्योंकि इससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा मैसेज आ रहे थे, तो मैं सोचा इस पे वीडियो बनाऊं। तो मैंने आपको जो बताया आपने इसको सुना और इसको आपको करना है। धन्यवाद आपको यहाँ तक लास्ट तक आपने वीडियो देखी मेरे कहने पे। बस आपको कुछ नहीं करना, अगर आपको थोड़ी सी भी हेल्प मिली हो या भाई वाली फीलिंग आई हो तो सिर्फ और सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके अपने भाई को सपोर्ट करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए कमेंट कर देना, नेक्स्ट वीडियो आ जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, love you all.